ये थायराइड ग्रंथि ही सूज जाती है, यानी कि इसमें फूल जाती है, सूज जाती है, इसमें सूजन आ जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, तब हो जा हो जाता है घेंघा रोग। Hello guys, welcome back my YouTube channel AJ classes. आज का टॉपिक जो है वो थायराइड ग्रंथि है। थायराइड ग्रंथि को अवटु ग्रंथि भी कहते हैं। अब देखिए गाइस, जो इसके अंतर्गत हमको क्या चीज़ें पढ़नी है, थायराइड ग्रंथि पाई कहाँ जाती है और इसका आकार क्या होता है और ये शरीर के किस जगह पे पाई जाती है और इससे कौन सा हार्मोन्स निकलता है और ये हार्मोन्स का कार्य क्या होता है, इसके बारे में पढ़ना है। इसके बारे में अधिक जानकारी पाने के लिए हमारे इस वीडियो में बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो आज का टॉपिक जो है वो थायराइड या अवटु ग्रंथि है। अब देखिए, थायराइड या अवटु ग्रंथि होती कहाँ पे है, मतलब कहाँ पे होती है या पाई कहाँ पे जाती है, ये हमारे गले में पाई जाती है। बात करते हैं इसके आकार की, तो इसका आकार जो होता है वो एच आकार का होता है। किस आकार का? एच आकार का। तो देखिए यहाँ पे आपको थायराइड ग्रंथि दिख रही होगी, इसका आकार जो है एच आकार का होता है। ओके गाइस, अब बात करते हैं ये जो होता है ये पूरे हमारे बॉडी का सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। क्या? सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, यानी कि हमारे शरीर में दो प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती हैं, एक होता है बाह्यस्रावी ग्रंथि, एक होता है अंतःस्रावी ग्रंथि। जो बाह्यस्रावी ग्रंथि होती है उसको खून से बचाना रहता है, लेकिन जो अंत जो अंतःस्रावी ग्रंथि होती है उससे उसको खून में मिलाना होता है। तो ये जो हार्मोन्स निकालता है, एंजाइम निकालता है, वो खून में मिला देता है, इसको बोलते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि। ओके गाइज, अब इसके बाद में बात करते हैं इसका रंग किस तरीके कलर का होता है, ये किस तरीके इसका रंग होता है, ये गुलाबी रंग का होता है। किस रंग का? ये जो इसका पूरा जो कलर है, ये यहाँ पे इसका कलर बोले तो रंग, चेहरा मोहरा, ये चेहरा मोहरा तो ये चकार का होता है, लेकिन बात करते हैं रंग गोरा सांवला भूरा, तो ये होता है गुलाबी। किस किस कलर का? गुलाबी कलर का। अब आकार तो आप जानते ही हैं, एच एच के आकार का होता है, जहाँ की ऐसे देखिए ए बी सी डी वाला एच। ओके ओके गाइज, इसके बाद में बात करते हैं इसके कौन सा हार्मोन्स निकलता है। इसका हार्मोन्स जो होता है थायरॉक्सिन हार्मोन्स निकलता है। कौन सा? थायरॉक्सिन हार्मोन्स। अब देखिए थायराइड ग्रंथि का नाम कैसे पड़ा, इसी हार्मोन्स की वजह से। अब चाहे इसका नाम इसकी वजह से पड़ा हो, चाहे इसका नाम इसकी वजह से पड़ा हो, यानी कि थायराइड ग्रंथि का नाम थायरॉक्सिन हार्मोन्स की वजह से पड़ा है। ओके गाइज, तो ये जो हार्मोन्स निकलता है ये कार्य क्या करता है, यानी कि जो थायराइड थायरॉक्सिन हार्मोन्स निकलता है ये कार्य क्या होता है इसका, ये रक्तचाप को, रक्तचाप यानी कि बीपी, बीपी बोले तो ब्लड प्रेशर, ये इसको कंट्रोल करता है, बीपी या ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। अब इसके बाद में आता है इसी जो ये थायराइड ग्रंथि है इसमें जो है बीमारी होती है। क्या बीमारी? जैसे कि आप लोग देखते हैं हमारे हाथ पैर में भी हो हो सकता है, कुछ ग्रंथियां होती हैं जैसे ब्रेन कैंसर हो गया, ब्रेन में बीमारी, तो से इसमें भी कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें आयोडीन की कमी से होती है बीमारी होती है। वो कौन सी बीमारी होती है? घेंघा रोग जिसको बोलते हैं। ये थायराइड ग्रंथि ही सूज जाती है जिसको आप घेंघा रोग बोलते हैं। कौन सा रोग? घेंघा रोग। अब देखिए एक क्वेश्चन ये उठता है कि घेंघा रोग किस के कमी से होता है, तो आयोडीन की कमी से होता है। अब ये बात करते हैं घेंघा रोग किस ग्रंथि में होता है, ये थायराइड ग्रंथि में होता है। अब ये कैसे होता है, ये थायराइड ग्रंथि ही सूज जाती है, यानी कि इसमें फूल जाती है, सूज जाती है, इसमें सूजन आ जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, तब हो जा हो जाता है घेंघा रोग। आप देखिए ऐसे व्यक्ति को देखे होंगे जिनका घेंघा जो होता है थोड़ा मोटा हो जाता है, मोटा या फूल जाता है आम इंसान के घेंघा से, यानी कि गला और शरीर में कोई अंतर नहीं रह जाता है कि इनका गला और जो शरीर एक बराबर हो जाते हैं, मतलब इतना मोटा हो जाता है, सूज जाता है, फूल जाता है, स्वेलिंग हो आ जाती है। वो कि, किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से। वो कहाँ पे होता है? इसी थायराइड ग्रंथि में होता है। अब बात करते हैं इसके इलाज के लिए घेंघा रोग के, तो आपको आयोडीन की कमी होती है इसीलिए होता है, तो आयोडीन की आपको पूर्ति करनी पड़ेगी, यानी कि आयोडीन का आपको लेना पड़ेगा। अब इसके बाद में बात करते हैं जो है ये बीमारी, बीमारी तो जान ही गए घेंघा रोग। अब घेंघा रोग को कौन सा रोग भी कहा जाता है? ग्वाइटर, ग्वाइटर रोग भी कहा जाता है। किसको? घेंघा रोग को। ये घेंघा रोग का दो नाम है, एक घेंघा रोग, एक ग्वाइटर भी बोला जा सकता है। उसके बाद में होता है, अब इसके बाद में जो एक हार्मोन्स और इससे निकलती हैं, कौन सा निकलता है? कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन एक हार्मोन्स निकलता है थायराइड से, यानी कि टोटल हार्मोन कितने निकले? दो हार्मोन निकले, एक हो गया थायरॉक्सिन हार्मोन, इसके एक हो गया कैल्सीटोनिन हार्मोन। जो ये कैल्सीटोनिन हार्मोन्स होता है ये कैल्शियम और फास्फोरस को नियंत्रित करता है, क्योंकि हमारे बॉडी में कैल्शियम और फास्फोरस की बहुत ज़्यादा मात्रा में ज़रूरत होती है, और जब ज़रूरत पूरी हो जाती है तो अगर आप बराबर मान लीजिए कैल्शियम ऐसे की चीज़ें फूड्स खाते रहते हैं जो कैल्शियम और फास्फोरस सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करती है, तो हमारे शरीर को उसके कैल्शियम की ज़रूरत ही नहीं है, तब उसको नियंत्रित करता है। कौन करता है? इसी कैल्सीटोनिन हार्मोन से नियंत्रित करता है। अगर आप कैल्सीटोनिन हार्मोन्स को निकाल देंगे यानी ख़त्म कर देंगे तो हमारे शरीर में स्टोन बनना चालू हो जाएगा, जगह जगह पे नसें ब्लॉक होनी चालू हो जाएंगी, हमारे खून की नसें जो होती हैं वो ब्लॉक होनी चालू हो जाएंगी, और जो है किडनी में जैसे स्टोन हो गया, किडनी में हो गया, गॉल ब्लैडर में हो गया, इन सब चीज़ों में स्टोन बनना चालू हो जाता है। ओके ओके गाइस, तो ये हो गई छोटी सी जानकारी थायराइड के बारे में। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब, दोस्तों में शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।